हमारी Science की बुक के अंदर जो activity 6.6 है उसे हमने डिस्कस करना है। चलो स्टार्ट करते हैं, फर्स्ट पॉइंट पे आते हैं। Activity 6.6, observe fish in an aquarium, they open and close their mouth and gill slits. देखो फर्स्ट पॉइंट में अभी तक तो ये बोला गया है कि एक्वेरियम के अंदर आप फिश को ना बड़े ध्यान से ऑब्जर्व करो। तो जब आप बड़े ध्यान से फिश को देखोगे तो आप ये नोटिस करोगे कि वो अपने माउथ को बार-बार ओपन करती है, क्लोज करती है। अपने माउथ को फिश बार-बार ओपन कर रही है, क्लोज कर रही है, फिर ओपन फिर क्लोज, फिर ओपन फिर क्लोज। और सिर्फ माउथ को नहीं, माउथ के साथ-साथ जो उसके गिल्स स्लिट्स होते हैं, वो जो गिल्स के बीच में जो ओपनिंग होती है ना, उन्हें गिल स्लिट्स बोला जाता है। तो वो भी बार-बार ओपन हो रहे हैं, क्लोज हो रहे हैं, ओपन हो रहे हैं, क्लोज हो रहे हैं। क्लियर हुआ? फिश को अगर आप एक्वेरियम के अंदर बड़े ध्यान से ऑब्जर्व करोगे ना, तो आप ये नोटिस करोगे कि फिश अपने माउथ को भी और गिल स्लिट्स को भी बार-बार ओपन एंड क्लोज कर रही होती है और ये प्रोसेस लगातार चल रही होती है। Are the timings of opening and closing of mouth and gill slits coordinated in some manner? अब सेकंड यहाँ पे आपसे ये पूछा जा रहा है कि फिश अपने माउथ को और गिल स्लिट्स को ओपन और क्लोज कर रही है, तो ये ओपनिंग और क्लोजिंग का जो टाइम है, क्या वो किसी तरीके से कोऑर्डिनेटेड है? क्या उनके बीच में कोई तालमेल है? तो मैं आपको ना पहले एक्सप्लेन कर देता हूँ कि वो फिश अपने माउथ को ओपन या क्लोज क्यों कर रही होती है। देखो, जिंदा रहने के लिए हमें भी ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है। जिंदा रहने के लिए फिश को भी ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है। हमारी बॉडी के अंदर लंग्स होते हैं। लंग्स का काम होता है हवा में से ऑक्सीजन को एक्सट्रैक्ट करना, एब्जॉर्ब कर लेना। लेकिन जो फिश है, फिश के पास लंग्स नहीं होते, उनके पास गिल्स होते हैं। गिल्स का काम होता है पानी में से ऑक्सीजन को अलग करना, एब्जॉर्ब कर लेना। हम हवा में सांस ले सकते हैं, मतलब हवा के अंदर जो ऑक्सीजन है उसे हमारी बॉडी लंग्स की वजह से अलग कर सकती है, एब्जॉर्ब कर सकती है। जब आप सांस लेते हो ना, ब्रीद इन करते हो, तो सारे की सारी एयर आपकी बॉडी के अंदर एंटर करती है। अब हमारी बॉडी में जो लंग्स हैं वो एयर में से ऑक्सीजन को अलग कर लेते हैं। फिश के अंदर गिल्स होते हैं। गिल्स की वजह से जो फिश है वो पानी के अंदर जो ऑक्सीजन प्रेजेंट होती है डिसॉल्व फॉर्म में, पानी में से ऑक्सीजन को अलग करने का काम गिल्स का होता है। तो फिश अपने माउथ को जब ओपन करती है ना, तो वो ढेर सारे वाटर को अपने बॉडी के अंदर ले जाती है, फिर उस वाटर को गिल्स में से पास किया जाता है। तो वहाँ पे फिर जो गिल्स हैं वो वाटर में से ऑक्सीजन को अलग करने का काम करते हैं और बाकी के वाटर को फिर फिश अपनी बॉडी में से बाहर थ्रो कर देती है, गिल्स से बाहर निकाल देती है।
क्लियर हुआ? तो जो फिश है वो अपने माउथ को बार बार open and close, open and close कर रही है ना, तो जब फिश अपने माउथ को ओपन करती है तो वो वाटर को अपनी बॉडी के अंदर लेके जाती है, फिर उस वाटर को गिल्स में से पास किया जाता है ताकि वाटर में से जो डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन है उसे एब्जॉर्ब किया जा सके। जिंदा रहने के लिए ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट हमें भी है और फिश को भी है। हमारी बॉडी में लंग्स होते हैं जिसकी वजह से हम हवा में सांस ले सकते होते हैं, हवा में से ऑक्सीजन को अलग कर सकते होते हैं। फिश की बॉडी में गिल्स होते हैं जिसकी वजह से पानी के अंदर जो डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन होती है फिश उस ऑक्सीजन को पानी में से अलग कर सकती होती है। क्लियर हो गया? ये जो यहाँ पे पूछा जा रहा था ना कि ओपनिंग और क्लोजिंग के जो टाइमिंग्स हैं क्या वो कोऑर्डिनेटेड है, क्या उनके बीच में कोई तालमेल है? तो इसका आंसर येस है, क्योंकि पहले फिश माउथ ओपन करेगी, वाटर फिश की बॉडी के अंदर एंटर करेगा, फिर माउथ क्लोज हो जाएगा, फिर उस वाटर को गिल्स में से पास किया जाएगा, गिल्स वाटर में से ऑक्सीजन को अलग करेंगे, रिमेनिंग वाटर को गिल स्लिट्स ओपन होंगे और बाहर थ्रो कर दिया जाएगा। क्लियर हो गया? तो ये प्रोसेस लगातार चलता रहता होता है फिश के अंदर। तो इसके आंसर में आप ऐसे लिखोगे, yes the timings of opening and closing of mouth and gill slits are coordinated. जो फिश का माउथ होता है और उनके जो गिल स्लिट्स होते हैं उनके ओपनिंग और क्लोजिंग के टाइमिंग्स के बीच में एक तालमेल होता है, कोऑर्डिनेटेड मैनर के अंदर ये काम होता होता है। The water engulfed from the mouth is immediately pushed to gills for absorbing oxygen dissolved in water. जो वाटर माउथ में से फिश की बॉडी के अंदर जाता है उस वाटर को इमीडिएटली फिर गिल्स में से पास किया जाता है, और गिल्स का काम क्या होता है? वाटर में से ऑक्सीजन को एब्जॉर्ब कर लेना। बस फिर जो बाकी रिमेनिंग वाटर है उसे रिमूव कर देते हैं गिल स्लिट्स में से। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, count the number of times the fish opens and closes its mouth in a minute. तो एक मिनट में कितनी बार फिश अपने माउथ को ओपन करेगी क्लोज करेगी? अप्रोक्सीमेटली 50 के आसपास होता है। अप्रोक्सीमेटली 50 टाइम्स फिश अपने माउथ को ओपन करती है, क्लोज करती है, ओपन करती है, क्लोज करती है। अब ये इतना ज़्यादा इसलिए है, देखो हवा के अंदर ना ऑक्सीजन की क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा होती है, पानी के अंदर ऑक्सीजन प्रेजेंट होती है, लेकिन पानी के अंदर ऑक्सीजन बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में प्रेजेंट नहीं होती। ऑक्सीजन की जो परसेंटेज है पानी के अंदर जो डिसॉल्व फॉर्म में ऑक्सीजन प्रेजेंट होती है वो कम होती है, हवा के अंदर ऑक्सीजन ज़्यादा परसेंटेज के अंदर प्रेजेंट होती है, इसलिए हमें इतनी ज़्यादा बार ब्रीद इन ब्रीद आउट नहीं करना पड़ता होता। हमें अप्रॉक्सीमेटली 12 टू 20 टाइम्स, जो एडल्ट्स होते हैं ना वो 12 टू 20 टाइम्स अप्रॉक्सीमेटली एक मिनट में ब्रीद इन या ब्रीद आउट कर रहे होते हैं। लेकिन जो फिश है वो अपने माउथ को ओपन या क्लोज एक मिनट में अप्रॉक्सीमेटली 50 टाइम्स कर रही होती है।
एक और पॉइंट है यहाँ पे, जो ठंडा पानी होता है ना, जहाँ जहाँ पे पानी ठंडा होता है तो वहाँ पे डिजॉल्व्ड ऑक्सीजन की परसेंटेज ज़्यादा होती है। तो ठंडे पानी के अंदर, मतलब टेम्परेचर अगर थोड़ा सा कम है, ठंडे पानी में जो फिश है ना वो 50 से थोड़ा सा कम बार अपने माउथ को एक मिनट में ओपन या क्लोज करेगी, क्योंकि ठंडे पानी के अंदर ऑक्सीजन की परसेंटेज, जो ऑक्सीजन पानी के अंदर डिजॉल्व फॉर्म में प्रेजेंट है, उसकी परसेंटेज थोड़ी सी ज़्यादा होती है। जहाँ पे टेम्परेचर थोड़ा सा ज़्यादा होता है, जो गर्म पानी होता है, रिलेटिवली जो गर्म पानी होगा, वहाँ पे जो फिश होगी उसे ज़्यादा बार अपने माउथ को ओपन या क्लोज करना पड़ेगा, क्योंकि उसे ज़्यादा पानी में से ऑक्सीजन को एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि गर्म पानी में ऑक्सीजन की परसेंटेज थोड़ी सी कम होती है, कम प्रेजेंट होती है। क्लियर हो गया? वही लिखा हुआ है यहाँ पे ना, cooler water contains more oxygen. जहाँ पे ठंडा पानी होता है ना तो उसके अंदर ज़्यादा ऑक्सीजन प्रेजेंट होती है गर्म पानी के कंपैरिजन में। So cold water species open and close their mouth less frequently. ठंडे पानी के अंदर जो फिश होती है उनको थोड़ा सा कम बार अपने माउथ को ओपन एंड क्लोज करना पड़ेगा। जो गर्म पानी के अंदर रह रही है उनको थोड़ा सा ज़्यादा बार अपने माउथ को ओपन या क्लोज करना पड़ेगा एक मिनट में। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, compare this to the number of times you breathe in and out in a minute. अब एक मिनट में आप कितनी बार ब्रीद इन या ब्रीद आउट करते हो? जो नॉर्मल है ना वो तो ट्वेल्व टू ट्वेंटी टाइम्स है। अब हमारा ट्वेल्व टू ट्वेंटी टाइम्स है, लेकिन जो फिश है वो एक मिनट में फिफ्टी टाइम्स ओपन या क्लोज करना पड़ता है अपने माउथ को उसे, क्योंकि एयर के अंदर ऑक्सीजन की क्वांटिटी ज़्यादा होती है। ऑक्सीजन की जो परसेंटेज है वो एयर के अंदर, एटमॉस्फेरिक एयर के अंदर ज़्यादा होती है। फिश पानी में रहती है, पानी के अंदर जो डिजॉल्व ऑक्सीजन है उसकी परसेंटेज कम होती है, इसलिए उनको ज़्यादा बार ब्रीद इन या ज़्यादा बार उनको वाटर को अपने गिल्स में से पास करना पड़ता है। हमें ब्रीद इन या ब्रीद आउट इतनी ज़्यादा बार नहीं करना पड़ता।